नमस्कार, आप देख रहे हैं दोपहर वॉर, मैं हूँ रमन पांडे। आज हम बात कर रहे हैं हमें सांसों का अधिकार दो। ये पूरा उत्तर प्रदेश और पूरा भारत कह रहा है, पूरे भारत की जनता कह रही है। आज लखनऊ में बच्चों ने रैली निकाली, उसमें भी उनका स्लोगन यही था और बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है और इस अलार्मिंग सिचुएशन को अगर समय रहते हम नहीं समझे तो स्थिति बहुत भयावह होने वाली। जी हाँ, यूपी में गाजियाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा सबसे ज्यादा प्रदूषित शहरों में शुमार हैं ही। प्रदेश की राजधानी लखनऊ भी बिल्कुल गैस चैम्बर स्मॉग की वजह से बनती जा रही है। एयर क्वालिटी इंडेक्स बताता है कि प्रदूषण के जो हालात भारत में इन दिनों हैं वो मेडिकल इमरजेंसी से बिल्कुल कम नहीं है। भारत में एक दो दिन स्कूलों की छुट्टी करके, दो चार दिन हल्ला बोल के, हो हल्ला मचा के स्थितियों पर से आँखें मूंद ली जाती हैं, परिस्थितियों से मुँह फेर लिया जाता है। लेकिन ज़रूरी है कि बड़े स्मॉग को ख़त्म करने के कारणों को ढूंढा जाए और उनको वर्कआउट किया जाए ताकि हमें सांसों का अधिकार मिल सके। इस बहुत अहम मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे। चाइना का अगर एग्जाम्पल देखें तो चीन एक ऐसा देश है कि स्मॉग पे बिल्कुल एक दो दिन में वो काबू पा लेता है। चीन में साइकिलिंग को भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है, साइकिलिंग को बढ़ावा दिया जाता है और चीन में ऐसी तमाम चीज़ों पे बहुत सारा कंट्रोल है जो हानिकारक गैसें उत्सर्जित करती हैं और साथ ही साथ पोल्यूशन फैलाती हैं। लेकिन दिल्ली में अगर देखा जाए तो चूंकि उत्तर प्रदेश की बात करें हम तो उत्तर प्रदेश में ग्रेटर नोएडा, नोएडा, गाजियाबाद, ये तीन शहर, इन तीन शहरों में अवेयरनेस ज़्यादा है, इसलिए कि एनजीटी का डंडा भी रहता है और वहाँ पे थोड़ी अवेयरनेस ज़्यादा है। लेकिन पूरे उत्तर प्रदेश में हालात बहुत ख़राब हैं। कल शाम को लखनऊ की, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ का पीएम 2.5 502 था और दिन में 11 बजे कानपुर का पीएम 2.5 500 के पार था। ये कितनी अलार्मिंग सिचुएशन है, यानी कि दिल्ली, ग्रेटर नोएडा, नोएडा, गाजियाबाद, दिल्ली एनसीआर से भी ज़्यादा पोल्यूशन कल शाम को लखनऊ में रिकॉर्ड किया गया है। इस पर चर्चा करेंगे, हमारे साथ तमाम मेहमान मौजूद हैं। हरिश्चंद्र श्रीवास्तव जी, बीजेपी प्रवक्ता और वरिष्ठ नेता, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अरुण प्रकाश जी, कांग्रेस प्रवक्ता, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हमारे सहयोगी वीरेंद्र सिंह, लखनऊ के ब्यूरो चीफ, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं दोपहर वॉर और देखते हैं कि सांसों का अधिकार हमें बिल्कुल बिना बाधा के मिल सके, इसके लिए हमको क्या करना चाहिए। तो कानपुर और लखनऊ की स्थिति बहुत खतरनाक है और वहाँ पीएम 2.5 इसका लेवल बहुत ज़्यादा है, 500 के पार हो रहा है। और आप, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 300 से ऊपर जब भी जाता है तो वो खतरनाक स्थिति में माना जाने लगता है। पूरे उत्तर प्रदेश के तमाम शहरों का अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स देखें आप तो वो इन दिनों कहीं भी 400 से ऊपर है, चार सौ सत्तानवे, चार सौ अट्ठानवे यानी साढ़े चार सौ से ऊपर है। ये बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। और देश के गैस चैम्बर बनते हालातों पर सुप्रीम कोर्ट से लेकर पंजाब और यूपी हाई कोर्ट तक चिंता जता चुका है। किसानों को पुआल ना जलाने की हिदायत दी गई है। इसमें तमाम तरह की राजनीति भी हुई है अमरिंदर सिंह और अरविंद केजरीवाल के बीच, लेकिन कमोबेश स्थिति वैसी की वैसी बनी हुई है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम इसके लिए क्या कर रहे हैं और हम कितने जिम्मेदार हैं। तो हम आपको बता दें कि इस को लेकर कोर्ट भी चिंता जाता, जता चुका है कई बार। किसानों को पुआल न जलाने की हिदायत भी दी गई थी, लेकिन हालात बहुत गड़बड़ है। लखनऊ के बारे में आपको बताया कि लखनऊ सबसे ज्यादा कल प्रदूषित शहरों में शुमार था पूरे देश में। लखनऊ का एक्यूआई देश में सबसे ज्यादा था, 500 से पार था, 502 था। चिंता इसी बात की है कि मेडिकल इमरजेंसी जैसे इन हालातों में लोगों को सांसों की आज़ादी कैसे मिलेगी, क्या कदम उठाए जा रहे हैं कि लोगों को इससे मुक्ति मिले। आज बाल दिवस है, बच्चों के स्कूलों में कई जगह छुट्टियाँ रखी गई, कई जगह स्कूल खुले रखे गए, लेकिन बढ़ते प्रदूषण से निपटने के खिलाफ बच्चों ने आज लखनऊ में चिल्ड्रंस डे के मौके पर जहरीली सांसों से आज़ादी की मांग की। निश्चित रूप से कल का भविष्य है और उनके लिए और हम सब के लिए उनको ये उपलब्ध कराना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सांसों का अधिकार नाम से ये रैली निकाली गई थी। तेलीबाग के राम भरोसे इंटर तेलीबाग से राम भरोसे इंटर कॉलेज तक ये रैली निकाली गई, जिसमें इंडियन मेडिकल एसोसिएशन भी शामिल था। आईएमए की रैली में यह संदेश दिया गया कि अगर हालात नहीं सुधरे तो इसका अंजाम देर सबेर भुगतना ही होगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोपहरवार की डिबेट की शुरुआत। सबसे पहले अपने सहयोगी वीरेंद्र सिंह का रुख करते हैं। वीरेंद्र जी, एनजीटी ने बहुत सख्त निर्देश दिए थे और दिल्ली सरकार को, दिल्ली सरकार को लताड़ भी लगाई थी और तमाम चीज़ों को लेके उनसे क्वेश्चनिंग भी की थी, लेकिन कहीं ना कहीं वहाँ पे अवेयरनेस ज़्यादा है तो वहाँ पे कुछ काम हो रहा है। दिल्ली में अगर खुलेआम कोई पुआल जलाता या कूड़ा जलाता मिल जाता है तो पुलिस उसके खिलाफ एक्शन लेती है, लेकिन उत्तर प्रदेश में कहीं भी, चाहे वो सोशल सामाजिक स्तर पर देखा जाए या सरकार के स्तर पर देखा जाए, इस तरह की अवेयरनेस और इस अलार्मिंग सिचुएशन को संजीदगी से समझने की कोई कवायद दिखती नहीं है।
रमन जी, पॉपुलेशन और पॉल्यूशन ये दो बहुत भारी समस्या है हमारे देश की और प्रदेश की भी। तो चाहे दिल्ली हो चाहे लखनऊ, कोई इससे अछूता नहीं है। जनसंख्या की वजह से भी घरों की डिमांड है, गाड़ियों की डिमांड है और भीड़ भाड़ यातायात की सारी व्यवस्था चरमरा रही है, जिसकी वजह से पोल्यूशन हो रहा है। ये बात सही है कि सरकारों ने कंट्रोल करने की कोशिश की और तमाम तरह के नियम कानून लगाए, लेकिन देखिए विदेशों में क्या है। अमेरिका के राष्ट्रपति को आना था तो चीन ने आसमान साफ करा दिया, हिंदुस्तान में आसमान क्यों नहीं साफ हो सकता है? हिंदुस्तान में पुआल नहीं जलाएगा किसान तो क्या जलाएगा, ये बताइए। जहां पर सत्तर फीसदी आबादी खेती पर निर्भर हो, 24 करोड़ के करीब लोग बीपीएल रेखा के नीचे रह रहे हो जिस देश में, जिनके पास खाने की व्यवस्था ना हो, उन पर आप ये सब सरकारी नियम कानून थोप कर खाली अपनी जो है वाहवाही लूट सकते हैं, लेकिन जो हकीकत है उससे मुंह फेर कर बच नहीं सकती सरकारें। देखिए, अवेयरनेस तो होना ही चाहिए, साथ साथ ये प्रदूषण और जो मैंने कहा कि पॉपुलेशन, ये दोनों कैसे रुके, इस पर सरकारों को विचार करने की जरूरत है।
बिल्कुल दुरुस्त बात है। अरुण प्रकाश जी, आपका रुख करेंगे। ये बिल्कुल एक ऐसा मुद्दा है कि तमाम पार्टियों को, तमाम सामाजिक संगठनों को एक साथ आके इस पर विचार विमर्श करना होगा। मुझे याद है कि अब से दस दस बीस साल पहले आप सबको याद होगा कि सुबह सुबह की सैर करने जाते थे तो बिल्कुल ऐसी ब्रीदिंग होती थी, फ्रेश एयर मिलती थी। आज की तारीख में पोल्यूशन इस कदर, स्मॉग इस कदर हो गया है कि आप बाहर जब निकल रहे हैं तो आपकी आंखों में जलन हो रही है। ये निश्चित रूप से कहीं ना कहीं बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है और इसका कोई ना कोई उपाय निकालना पड़ेगा, सामाजिक स्तर पर भी, सरकार के स्तर पर भी।
रमन जी, निश्चित रूप से अभी बीरेन जी ने भी बात कही और बात आपने भी कही। देखिए, सामाजिक उद्देश्यों के तहत ही कांग्रेस पार्टी ने विगत, जब आपने पिछले वर्षों के जिक्र किए तो आज भी निंदा होती है आपातकाल की, लेकिन आपातकाल के समय ही हमने जनसंख्या नियंत्रण पे, पॉपुलेशन कंट्रोल पे, लेकिन उसकी आज भी निंदा कर रहे हैं, उस निंदा से अपनी पीठ थपथपाते हैं लोग, और आज देश एक भयावह स्थिति में पहुंचा है। देखिए, उसी समय हमारे नेता संजय गांधी ने वृक्षारोपण की बात की, दहेज प्रथा के विरुद्ध की बात की, तमाम सामाजिक आंदोलन खड़े किए गए। और अगर मैं कह सकूं कि अगर उस समय वो आंदोलन न खड़ा किया गया होता, वो वृक्षारोपण पर ध्यान न दिया गया होता, तो आज बहुत ही भयावह स्थिति होती इस देश की, और भी ज़्यादा भयावह स्थिति होती। देखिए, जो सबसे बड़ी बात मैं कह सकता हूं कि अभी आपने एनजीटी का, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का जिक्र किया, एक संवैधानिक संस्था है और कहते निश्चित रूप से उसकी मान्यता होनी चाहिए।
जी।
लेकिन जिस तरीके से मैं कह सकता हूं कि अभी आपने एयर पॉल्यूशन की बात जो कर रहे हैं, इसमें कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का एक बहुत बड़ा योगदान है। अभी श्री श्री रविशंकर ने आपको याद होगा कि जमुना के किनारे ज़बरदस्ती से पूरा सरकार का सहयोग रहा, केंद्र के सरकार का, और उन्होंने अपना तीन झामड़ा वहाँ पे लगाया और उसके बाद एनजीटी ने उनके ऊपर जुर्माना किया, करीब डेढ़ या दो सौ करोड़ का जुर्माना है, वो अभी तक श्री श्री रविशंकर ने जमा नहीं किया। तो इसकी अगर एकमात्र जिम्मेदार कोई व्यक्ति है तो व्यक्ति हैं आदरणीय नरेंद्र मोदी जी।
नहीं, ये ये बहुत एक इस इस बड़े मुद्दे को एक हल्के
जी नहीं, ऐसे कृत्यों से, ऐसे कृत्यों से ही देखिए, अगर हम किसान की जहां चर्चा करते हैं कि किसान तो वैसे ही परेशान है, लेकिन अगर ये बड़े लोग कोई गलत काम
जी
नहीं रमन जी, इस
करते हैं जिससे पर्यावरण
जी।
देश में खेती तो सदियों से होती रही है, पुआल हमेशा जलाए जाते रहे हैं।
प्रदूषित हो,
नहीं नहीं, लेकिन एक चीज है वीर, नहीं वीरेंद्र जी, वीरेंद्र जी, वीरेंद्र जी एक चीज है, पुआल जो जलाई, पुआल पहले पुआल का भूसा बनता था जो जानवरों के चारे के काम आता था, उसकी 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 थ्रेसिंग होती थी, उसके
किसान पर आप प्रतिबंध लगाकर कौन सा पर्यावरण बचा लेंगे?
नहीं,
नहीं, भूसा आज भी
बाद
अभी भी बड़े स्तर पे अभी भी
बनता है, आज भी
आज भी बनता है। लेकिन
भूसा बनता है, अभी
बनता है।
अभी अभी क्या हुआ है, पंजाब का कल्चर यूपी में भी आ गया है।
भी बड़े स्तर पे बनता है। ये जो कंबाइन से, मैं बताऊं, मैं स्वयं किसान हूं, मैं स्वयं किसान हूं रमन जी, जब कंबाइन से जब से धान तोड़ा कटने लगे, मजदूरों की प्रॉब्लम आई, तो उस वजह से ये चीजें बढ़ी हैं।
कंबाइन मशीन से, जी, कम, कंबाइन मशीन से, जी।
लेकिन इस ऐसी मात्रा में धान पे अभी भी, गेहूं के तो फसल जलाए जा रहे हैं, लेकिन धान पे अभी इस तरीके से नहीं है।
नहीं, सबसे बड़ी बात, चलिए किसानों की बात छोड़ दीजिए, हरी हरीश जी, जी जी, हरीश जी से बात करेंगे, हरीश जी से बात करेंगे।
लेकिन जिस तरीके से औद्योगिक प्रदूषण है, देखिए औद्योगिक प्रदूषण है, स्लाटर हाउस के प्रदूषण है, देखिए इन सब।
उससे पहले एक एक अपडेट ले लेते हैं न्यूज रूम से कि एयर क्वालिटी इंडेक्स का फिलहाल सिचुएशन उसकी क्या है। माधव तिवारी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। माधव, जो अलार्मिंग सिचुएशन है, कल हमने दिखाया कि 502 पहुंच गया था पीएम 2.5 लखनऊ का, पूरे देश में सबसे ज्यादा था। इस समय लखनऊ के अलावा पूरे यूपी के शहरों की स्थिति क्या है पीएम 2.5 या एयर क्वालिटी इंडेक्स के मामले में?
देखिए, कल से खराब सिचुएशन हो गई है। मैं दोबारा दोहरा रहा हूं आपको, कल से बहुत खराब सिचुएशन हो गई। कल 502 था पीएम शाम को 5 बजे, लेकिन आज दिन में 11 बजे 570 है, 570, 570, और पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा है। लखनऊ में 570 है। आपको हम दिखा रहे हैं ये एयर क्वालिटी इंडेक्स, इसके ज़रिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कानपुर में 420 है और लखनऊ में 570। ये लालबाग का है इलाका जहाँ पे हम लोग बैठे हुए हैं, वहीं पे 570 यहाँ पे लखनऊ का दिखा रहा है कि 570 है। इसके अलावा ये ताल कटोरा में 534 है, 420 है पास में। तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ 570 है। इसके अलावा मैं आपको ले चलूँ कि दिल्ली और एनसीआर की क्या सिचुएशन है। दिल्ली और एनसीआर में पोल्यूशन थोड़ा घटा है, लेकिन अभी भी सीवियर पोजीशन से नीचे नहीं आया है, यानी कि सेफ जोन में अभी भी नहीं आया है। आप देखिए यहाँ पे गाजियाबाद, नोएडा, दिल्ली में सारा पोल्यूशन जो है कम हुआ है थोड़ा सा।
334 है, 310 है, 321, 340। ये सिरी फोर्ट दिल्ली का लोकेशन है जहाँ पर 340 दिख रहा है सबसे ज़्यादा वहाँ पे। इसके अलावा मैं ले चलूँगा आपको यहाँ पर central pollution board control board के पास में, वहाँ पे 500 मैक्सिमम ये बताते हैं, पीएम 25 उसके ऊपर का बताते नहीं हैं, इसलिए हम मैक्सिमम 500 ही देख पाते हैं। वो अभी 12 बजे 500 दिखा रहा है लखनऊ का। इसके अलावा अगर आप कानपुर चलें या फिर हम चलते हैं नोएडा, नोएडा में सिचुएशन थोड़ी ठीक हुई है लेकिन फिर भी बहुत अच्छी नहीं है।
जी।
आप देख सकते हैं पीएम 2.5 का रेशियो घटा है, चार सौ सैंतीस हुआ है, वहीं पीएम 10 का रेशियो बढ़ा है। और इसके अलावा हम चलते हैं गाजियाबाद। गाजियाबाद में सिचुएशन थोड़ी ठीक हुई है लेकिन अभी भी सीवियर बनी हुई है।
जी।
आप यहाँ देख सकते हैं कि 418 तक पोजीशन पहुँच गई है। जी, ये अपडेट रहा अभी तक का कि पॉल्यूशन कहाँ पर किस तरह का है पीएम 2.5 के मामले में।
जी जी।
जी।
जी माधव, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हरीश जी, कितनी अलार्मिंग सिचुएशन है, दिन में 11 बजे 570 पीएम 2.5 और हम बिल्कुल सो रहे हैं। ये एक बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। हम सबकी बात कर रहे हैं, हम जनता की बात कर रहे हैं, सामाजिक संगठनों की बात कर रहे हैं, सरकारी प्रयासों की बात कर रहे हैं, इसलिए कि राजधानी लखनऊ में जिस तरह के एफर्ट्स देखने चाहिए, चाहे वो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ पे पाबंदी की हो, चाहे वो सोचिए दिल्ली एनसीआर में हेलीकॉप्टर से कृत्रिम बारिश की भी कभी प्रावधान है, लेकिन यहाँ पे बहुत कुछ एक जगहों पे शायद हुआ होगा, लेकिन बहुत सारी जगहों पे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ बंद भी नहीं हुई हैं और पानी का छिड़काव भी नहीं हो रहा है, लोगों में कोई अवेयरनेस भी नहीं है, डीजल गाड़ियाँ ऐसे ही चलती जा रही, चली जा रही हैं।
रमन जी, आपको, आपके चैनल को साधुवाद है कि इतने अहम मुद्दे पर आपने ये डिबेट रखी है। मैं इस विषय पर एक बात बहुत अहम जो है वो कहना चाहूँगा कि देखिए, चाहे दिल्ली हो, मुंबई हो या बाकी शहर हो या लखनऊ हो, फिर जहाँ लाल बाग की आप बात कर रहे हैं, जहाँ पीएम फाइव सेवन सेवन zero आप बता रहे हैं, आप देखिए कि दिन रात गाड़ियों का किस तरह से काफिला टूटता ही नहीं है चौराहे पे।
जी। बिल्कुल।
और ये जो पुआल जलाने की और इसकी बात हो रही है, ये तो एक अलग इशू है।
जी।
मेरा मेरा अपना मानना है कि सबसे ज़्यादा जो कार्बन आज उत्सर्जित हो रहा है वो हो रहा है एसी गाड़ियों से, और घरों में आप कोई बिरले ही मकान मिलेंगे जहां एसी नहीं है।
बिल्कुल।
तो जिस तरह से आप आप देखिए कि जब तक कोई इस तरह का अवेयरनेस आम आदमी में न बढ़े, आप आप बताइए, ट्रक जैसी गाड़ी लंबी से चली जा रही है, एक आदमी बैठा उसके पीछे तीन गाड़ियां और चली जा रही हैं जो खाली हैं उसके साथ जा रही हैं।
आज जिस तरीके से ये फोर व्हीलर का चलन, जिस तरह से लोगों को एक स्टेटस सिंबल बन गया कि एक एक आदमी पांच पांच गाड़ी रख रहा है, ये चलने वाला एक आदमी दो आदमी है, तो जिस तरह से ये पूरे एक समाज का उसका वो नहीं नहीं देखिए देखिए नहीं निश्चित रूप से, लेकिन उसके पहले एक अवेयरनेस जब तक सामाजिक रूप से नहीं जागृत होगी, आप जैसे चैनल जो लोगों में एक बड़ी जागरूकता पैदा करने का काम करते हैं, जब तक वो लोगों में जागरूकता नहीं पैदा करेंगे कि ये जो आप कर रहे हैं ये एक तरह से सोसाइटल भी है, हेजार्डस है, और बच्चे क्या, बूढ़े क्या, जवान क्या, सबको, पेड़ पौधे क्या, सबको ऑक्सीजन की ज़रूरत है, और बिना ऑक्सीजन के तो इस सृष्टि की परिकल्पना ही नहीं की जा सकती।
जी। नहीं, इसके लिए सरकार क्या कर रही है, इसको, इसको, इसके लिए सरकार को कुछ एफर्ट करना पड़ेगा। बिल्कुल
वो वनस्पति जगत हो, वो जीव जगत हो, वो मानव जगत हो, सबको इस, इसकी आवश्यकता है। तो और यह आ सकता है केवल जागरूकता से। मैं आपको बताऊं, थोड़े दिन पहले मैं देखता था लखनऊ में या बाकी शहरों में जिनके पास बड़े मकान हैं जिसमें थोड़ा जगह रहती थी, उसमें दो एक पेड़ जरूर लगे होते थे उनके लान में।
जी,
अब आप देखिए कि पूरी बाउंड्री तक एकदम संगमरमर का लगा है, एक इंच एक स्क्वायर फीट लैंड कोई कच्चा नहीं छोड़ना चाहता, न पेड़ पौधे लगाना चाहता है।
और लखनऊ, लखनऊ में ग्रीनरी भी नहीं, ए, एक सरकारों की तरफ से जो एफर्ट होता है, जैसे दिल्ली में ग्रीनरी ज़्यादा है, लेकिन लखनऊ में वो ग्रीनरी भी ख़त्म होती गई।
और
वीरेंद्र जी, सारे बिल्डरों ने बिल्कुल जगह जगह
देखिए जो
लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उसमें बहुत महत्वपूर्ण काम किया। जब पंडित दीनदयाल उपाध्याय जन्म शताब्दी अभियान का कार्यक्रम पार्टी ने लिया था, हर बूथ पे दस पेड़ लगाने का और दस पेड़ों के द, दस पेड़ के
नहीं, ऐसे तो अखिलेश यादव ने भी एक लाख पेड़ लगाए थे।
एक लाख
नहीं नहीं
क्यों वीरेंद्र जी?
नहीं, पाँच करोड़, दस करोड़।
हम उन्होंने तो केवल सरकारी तौर पे लगाए थे, हमने लगाए और उन, उन पेड़ों के पालक भी नियुक्त किए हैं जिनका डाटाबेस है।
दस करोड़, अच्छा।
वो एक एक आदमी उन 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 पौधों की देखरेख और पालन भी करेगा। संगठन ने
देखिए रमन
वीरेंद्र,
भी इतनी जागरूकता
जी,
वीरेंद्र, वीरेंद्र जी, एक, एक बहुत अहम
के स्तर पूरे प्रदेश में कार्य किया।
मैं एक बात बताऊं, अभी माधव जी ने दिखाया कि 570 है लखनऊ में लालबाग में जहां हम बैठे हैं।
सवाल है। जी जी जी,
तो लाल बाग को आप देखिए, यहाँ मेट्रो का काम आज एक साल से चल रहा है।
बिल्कुल चल रहा है वहाँ।
इतनी खुदाई, इतनी धूल मिट्टी उड़ रही है और ऊपर से हजारों गाड़ियां, हाँ पूरा ऑटोमोबाइल मार्केट है, पूरी हजारों गाड़ियां दौड़ रही हैं डीजल पेट्रोल की।
ऑटो, ऑटो, ऑटोमोबाइल मार्केट है वहाँ, ऑटोमोबाइल मार्केट है।
तो सबसे ज़्यादा कंजेशन तो यहाँ होना है।
अच्छा, एक बात बताऊं मैं आपको।
और सरकार ने कहा, कल नगर निगम ने एक नोटिस जारी की कि एलडीए को और मेट्रो को सबको और हम पानी का छिड़काव कराएंगे।
जी जी,
पानी छिड़काव सड़क पर कराने से धूल मिट्टी कितनी बैठ जाएगी और पानी कितनी देर टिकेगा।
नहीं वो भी नहीं हो रहा है ना। आपके सामने हम जहां बैठे हैं उसके बगल में मेट्रो का निर्माण हो रहा है। मैं अभी आया हूं थोड़ी देर पहले, कोई छिड़काव नहीं है, कोई पानी का छिड़काव नहीं। देखिए, कंसर्न तीन चार चीज़ों का है वीरेंद्र जी, तीन चार चीज़ों का कंसर्न ये है। एक तो इंडस्ट्रियल पोल्यूशन है, उसका एक इंडस्ट्रियल वेस्ट से जो पोल्यूशन होता है वो, तीसरी चीज़ कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ या जो डस्ट पार्टिकल्स जिनकी वजह से निकलते हैं।
देखिए इस समय जो धुआं है उसका सबसे ज़्यादा प्रदूषण है। फैक्ट्री का ले लीजिए, गाड़ी का ले लीजिए और जनसंख्या का ले लीजिए।
यही तीन की वजह से सारी समस्या है।
तो अब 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 इसमें इसमें वीरेंद्र जी वीरेंद्र जी, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्या सरकार ने एनजीटी के निर्देशों का पालन किया है? क्या सरकार ने पानी छिड़काव की व्यवस्था करवाई है? क्या सरकार ने ऐसे ऐसे वाहनों को जो 10 साल से पुराने डीजल वाहन हैं उनको पूरे उत्तर प्रदेश से बाहर करने की कोई योजना बनाई है? ऐसे वाहन जो पेट्रोल हैं पंद्रह साल हो चुका है उनको प्रदेश की राज, प्रदेश से बाहर करने की कोई योजना बनाई है? और क्या सरकार ने खुले में जो कूड़ा जला रहे हैं या जो इस तरह की इंडस्ट्रियल पोल्यूशन कर रहे हैं उनके खिलाफ कोई प्लान ऑफ एक्शन बनाया है?
देखिए रमन जी, नगर निगम का चुनाव चल रहा है और नगरों की हालत इतने खराब हैं, नगर पूरी तरह धुएँ से पटे हुए हैं, फॉग है, स्मॉग है, लेकिन इस पर कोई इशू नहीं है, ना कोई चर्चा हो रही है।
असल में इलेक्शन का मुद्दा बनता ही नहीं है। प्रदूषण से न वोट मिलता है, प्रदूषण से अगर अगर आप जाके अवेयरनेस फैलाएँगे तो ये एक एनजीओ की तरह हो जाएगा। प्रदूषण कभी वोट का मुद्दा बना ही नहीं और ये बड़ी बहुत भारी विडंबना है वीरेंद्र जी।
बिल्कुल। तो अब समस्या यह है कि हम अपनी पीढ़ियों के लिए क्या देकर जाना चाहते हैं।
नहीं, पीढ़ियाँ तो छोड़िए, अभी अभी हम जिस हालात में जी रहे हैं।
जो हमारे बच्चे हैं वो कैसे सांस लें, वो मुँह पे अब हर आदमी मास्क लगा के
रमन जी
अरुण प्रकाश जी, जी अरुण प्रकाश जी।
नहीं घूम सकता।
रमन जी, मैं एक यहाँ हरीश जी बैठे हैं और एयर क्वालिटी इंडेक्स की भी बात हो रही है, पर्यावरण की बात हो रही है और इनके ही महापौर के द्वारा जो उप मुख्यमंत्री अब हो गए हैं, एक कृत्य किया गया जो लखनऊ के लिए काले धब्बे के समान है। सरकारी कॉलोनी में, एलडीए की कॉलोनी में कबाड़ियों को लेके बसा दिया गया, ऑटोमोबाइल के कबाड़ी, प्रियदर्शनी नगर में, ठीक पुरनिया में। और रोज़ रात में आप देखिए कि वहाँ एकदम होली के तरीके से टायर जलाए जाते हैं, गाड़ियों के सारे के सारे। आप वहाँ तय कराइए, लखनऊ का 25 परसेंट जो है, मैं समझ रहा हूँ कि पोल्यूशन करने में बहुत बड़ा रोल है उस कबाड़ी मार्केट का। शहर के बाहर होना चाहिए था, जले, जल, उनको टायर जलाने पे या कचरा जलाने पे प्रतिबंध होना चाहिए था, कोई भी प्रतिबंध नहीं, सरेआम के ये कृत्य हो रहे हैं। दूसरी बात, इस सरकार की कोई संकल्प शक्ति नहीं है। संकल्प पत्र तो रोज घोषणा, चौदह में संकल्प पत्र, सत्रह में संकल्प पत्र, फिर नगर निगमों में संकल्प पत्र, इतने संकल्प पत्र आ गए। हम तो ये झूठ, ये संकल्प शक्ति है नहीं, सिर्फ संकल्प पत्र की घोषणा करते हैं। जैसे अभी आपने चर्चा कहा, अगर इनके संकल्प आने चाहिए थे कि किस तरीके से हम इसके पर्यावरण को दुरुस्त करेंगे, किस तरीके से हम वृक्षारोपण से सुधारेंगे।
नहीं चलिए, अभी अभी ये मुद्दा आया है, अभी भी आ सकता है।
नहीं, अड़तालीस घंटे में इन्होंने कहा कि जो स्ट्रीट लाइटें वो, वो होंगी वो बदल जाएँगी, आठ खराब होंगी। मैं तो लखनऊ में देख रहा हूँ करीब 40 और 45 परसेंट स्ट्रीट लाइटें मोहल्लों से लेके और मेन रोड की खराब है। आठ महीने इनकी सरकार हो गई, स्ट्रीट लाइटों की कोई भी व्यवस्था इस तरीके से नहीं है। तो डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया सफाई नहीं है। तमाम ऐसी महामारी बीमारियों को फैलने का 20 साल से इसी लखनऊ नगर निगम में और अधिकांश 10 नगर निगमों में इनके चेयरमैन हैं। कहीं की सफाई व्यवस्था, पूरी की पूरी सफाई व्यवस्था, और स्वयं जो इनके सफाई कर्मी हैं, जो सबसे बड़ी बात हो, जो कूड़ा इकट्ठा होता है, कूड़ा उत्सर्जन की मशीन यहाँ लगाई गई, आपको याद होगा हरदोई रोड पे शायद, उस पर कोई काम विगत पाँच छः वर्षों में कहीं भी उसमें कोई भी उसका काम शुरू नहीं हुआ।
जी।
और
हमारा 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 टाइम खत्म हो रहा है। हरीश जी से आखिरी सवाल लेते हैं। हरीश जी, जो मेडिकल वेस्ट है उसको साइंटिफिकली उसको डिस्ट्रॉय नहीं किया जा रहा है, उससे जो पोल्यूशन है, इंडस्ट्रियल पोल्यूशन है, इसके अलावा जो एनजीटी ने साफ निर्देश दिया है कि 10 साल से पुरानी डीजल गाड़ी नहीं चलेगी देश में, 15 साल से पुरानी पेट्रोल गाड़ी नहीं चलेगी। लेकिन मैं दिल्ली की बात तो नहीं कह सकता, दिल्ली में तो नहीं चला सकते आप, दिल्ली में कहीं ना कहीं रोक लेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको हर जगह दिख जाएगा, जितने सिलेंडर डिलीवर करने वाले वाहन हैं वो हर जगह दिख जाएगा। सवाल यह है कि इसके लिए सरकार क्या कर रही है, प्लान ऑफ एक्शन क्या है, इसलिए कि बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है।
देखिए, एनजीटी के दिशा निर्देश को कहाँ मान रहे हैं?
नहीं रम, र, र, रमन जी
जी
सौ करोड़ रुपया रविशंकर जी से वसूलें तो हम समझेंगे एनजीटी के दिशा निर्देश को मानते हैं।
जी हरीश जी, हरीश जी,
रमन जी एनजीडी के एनजीटी के जो भी दिशा निर्देश हैं सरकार उसका पालन हो ये सुनिश्चित करने की दिशा में काम कर रही है।
नहीं तो इसके लिए क्या कर रही है? आखिरी सवाल, बस जल्दी जवाब दीजिए।
और और नहीं एनजीटी का जो भी वो है चाहे ये पुराने वाहनों को बाहर करने की बात हो चलन से इन सब पे सख्ती से पालन कर, कर रही है।
जी।
नहीं, नोएडा में खाली
और जहाँ भी
जी
इन्होंने कहा है, नोएडा
जहाँ भी क्रियान्वयन
जी
में लगा है, एनसीआर में।
में कहीं कोई शिथिलता होगी उस क्रियान्वयन की शिथिलता को दूर करके ये बिल्कुल।
चलिए चलिए चलिए, उम्मीद करते हैं हम लोग कि इस पर कुछ सरकार एक्शन लेगी। हरीश जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, अरुण जी और वीरेंद्र जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, नमस्कार।